आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ दही बैंगन की बहुत ही अनोखी और यमी सी रेसिपी। बैंगन की सब्ज़ी तो आपने कई तरीके से बनाई और खाई होगी, एक बार मेरी इस रेसिपी को ज़रूर बनाइएगा। आप इस दही बैंगन की मज़ेदार सी सब्ज़ी को बार बार बनाकर खाना पसंद करेंगे। तो दही बैंगन की रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लंबे वाले बैंगनी कलर के बैंगन लिए हैं। इनको मैंने धोकर अच्छे से साफ़ कपड़े से पोंछ लिया था। इसे हमें इस तरह से कट कर लेना है गोल गोल। तो आधे इंच की मोटाई में इसे इस तरह से सर्कल में काट लीजिए। बैंगन काट कर इस तरह से इसे प्लेट पर फैलाकर रख लीजिए। इसके ऊपर हमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और नमक डालकर अच्छे से छिड़क लेना है। बैंगन को एक दूसरे से अच्छे से मिला लीजिए ताकि मसाले सभी बैंगनों के ऊपर अच्छे से कोट हो जाए। अब बैंगन को हमें ऐसे ही तीन से चार मिनट के लिए छोड़ देना है। इसके बाद हमें पैन गरम होने को रखना है। इसमें हमें थोड़ा सा सरसों का तेल डालकर गरम कर लेना है। आप कोई सा भी दूसरा कुकिंग ऑयल भी ले सकते हैं, पर सरसों के तेल में ये रेसिपी बहुत ही मज़ेदार बनती है। तो एक एक करके हम इसमें बैंगन डालते जाएंगे और इसको हमें अलट पलट कर अच्छे से पकने तक और क्रिस्पी होने तक सेक लेना है। जब एक तरफ से बैंगन अच्छे से सिक जाए तो इसको पलट लीजिए। मीडियम टू लो फ्लेम पर इसको आप सेकेंगे तो चार से पाँच मिनट में सारे बैंगन अच्छे से क्रिस्पी होकर सिक जाते हैं। अब एक एक करके बैंगन को हम प्लेट पर निकाल लेंगे। अब हम सेम पैन में दही की ग्रेवी बनाकर तैयार करेंगे। तो एक से दो बड़े चम्मच जितना तेल गरम कर लीजिए। एक से दो चुटकी हींग डालेंगे, थोड़ी सी कलौंजी डालेंगे, एक हरी मिर्च डालेंगे काटकर, एक सूखी लाल मिर्च डाल दें, आधी छोटी चम्मच जीरा डालकर मसालों को अच्छे से भून लीजिए। जब मसाले भून जाए तो इसमें हम आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालकर एक दो मिनट के लिए भून लेंगे। मसालों को जलाए ना। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालकर एक दो मिनट पका लीजिए। साथ ही में इसमें हम एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे और मसालों को एक दो मिनट चलाते हुए भूनकर पका लेंगे। अब इस स्टेज पे हमें एक कप दही डालना है। तो दही को मैंने अच्छे से फेंट कर डाला है। दही डालते हुए गैस की फ्लेम को एकदम धीमा रखें और धीमी आंच पर ही हम इसको एक से दो मिनट तक चलाते हुए पकाएंगे ताकि दही फटे ना। एक मिनट बाद दही को बीस बीस में दस मिनट तक लगातार चलाते हुए पकाएंगे। जैसे जैसे आप पकाते जाएंगे दही हल्की पतली होती जाएगी और आप देखेंगे इसमें से घी भी छूटने लगा है। तो जब दस मिनट में ये पककर तैयार हो जाए, आप देखेंगे मसालों से और दही से अच्छे से तेल और घी छूट गया है। अब इसमें हम थोड़ा सा जीरा पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालकर मिक्स कर लेंगे। इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करने के लिए थोड़ा सा और पानी डालकर एक उबाल आने देंगे। अब इसमें हमने जो ये बैंगन रोस्ट करके रखे थे एक एक करके इसमें डाल देंगे। सारे बैंगन डालने के बाद हमें इसको ढककर तीन से चार मिनट तक धीमी आंच पर पका लेना है। तो तीन से चार मिनट बाद ढक्कन हटाएं और हमारी ये बहुत ही लाजवाब यमी चटपटी सी दही बैंगन की रेसिपी तैयार है। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालकर सर्व करें। खाने में बहुत ही यमी लगती है। आप इसको चावल रोटी किसी भी चीज़ के साथ खाएं। अगर आपने अब तक दही बैंगन की रेसिपी को ट्राई नहीं किया है तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप सबको बहुत पसंद आएगी। साथ ही आप हमारी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं ये भी हमें ज़रूर बताइएगा कमेंट्स में। फिर मिलेंगे आपसे नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।